कॉंग्रिस पार्टी ने मंगलवार को करनाटक विधान सभा चुनाव को लेकर बैंगलोरू में अपना घोशना पत्र जारी कर दिया है कॉंग्रिस के रास्टे अध्यक्ष मलीकारजुन खडगे ने घोशना पत्र जारी किया है कॉंग्रस पार्टी ने अपने चुनाब घूशना पत्र में खाली पड़े सभी स्विक्रित सरकारी पदों को भरने का वादा किया है ये भी कहा है कि 2006 के बाद नियुक्त सरकारी करमचारियों को OPS के तहत पेंशन मिलेगी आई इस वीडियो में जानते हैं कि कॉंग्रस के घूशना पत्र में क्या है खास बाते हैं घूशना पत्र में क्या है सभी स्विक्रित रिक्त सरकारी पदों को एक वर्ष के भीतर भरा जाएगा 2006 के बाद नियुक्त सभी सरकारी करमचारियों को पुरानी पैंशन दी जाएगी स्वास्ते एव परिवार कल्यान विभाग में 15-20 साल से कार्यरत समविदा कर्मियों को स्थाई किया जाएगा पुलिस में नियुक्तियां इस तरह से की जाएंगे कि स्थाफ में एक तेहाई महिलाएं हों और कम से कम एक फीसिदी पद थर्ड जेंडर के लिए आरक्षित हों साइबर और आर्थिक अपरादों को रोकने के लिए रिसर्च किया जाएगा इसके लिए 200 करोड रुपे का कोश समाज में हिंसा पहलाने वाले सम्हों के खलाव कड़ी कानूनी कारवाई होगी चाहे वो बहु संखिक समुदाय बजरंग दल अल्प संखिक समुदाय या फिर पी एफ आई जैसे समुद से ही क्यों ना हो हर ग्राम पंचायत में हाई स्पीड वाई फाई होट स्पॉट दस लाग से अधिक अबादी वाले शेहरों तक टेंडर शेयर सडकों का वस्तार किया जाएगा प्रॉपर्टी ट्रांसफर को आसान बनाने के लिए करनाटक अपार्टमेंट ओनर्शिप एक्ट 1972 में संशूधन चूनिय ब्याज पर दस लाग रुपे तक के क्रिशी रिन स्विकृत किये जाएंगे भाजपा साशमी राज्य में बनाये गए तीन क्रिशी कानूनों को वापस लिया जाएगा दंदनी विवाद के बीच कॉंग्रिस ने मिशन शीर क्रांती के तहत राज्य में दूद उत्पादन बढ़ा कर एक दिशमलव पांच लाक लीठर करने का वादा किया है वन वासियों की समस्याओ के समधान के लिए वन अधिनियम में संशोधन लाना करनाटक में कॉफी का एक ब्रांड बनाना गोबत तीन रुपे प्रती किलों की दड़ से खरीदना और ग्रामिन महिलाओ एव यूवाओ को शामिल कर गावों में मंगलूरू में देश का सबसे बड़ा बोट बिल्डिंग याड बनाना मंगलूरू में गोल्ड एंड डायमेंड पार्क की स्थापना गहरे समुंदर में मचली पकड़ने के लिए हर साल 500 लीटर कर मुफ्त डीजल उपलब्द कराना अगले पांच सालों में सिंचाई के लिए 1.5 लाग करोड रुपे जुसमें मेके दातू और महादई जैसी विवादित सिंचाई परियोजनाओं के लिए धन शामिल है पहली कैबिनेट बैठक में महादई परियोजना के लिए 500 करोड रुपे अवंटिट किये जाएंगे प्रतियेक निर्वाचन शेतर के लिए 10 करोड रुपे का स्टार्ट अप फंड आधनिक तक्नीक में अनुसंधान और विकास के लिए 1000 करोड रुपे नोटबंदी और कोविड महमारी के कारण बंद प्रतिष्ठानों को दुबारा खोलने के लिए विशेश पैकेज 200 यूनिट मुफ्त बिजली परिवार की प्रतियेक महिला मुख्या को हर महीनी 2000 रुपे दिये जाएंगे बेरोजगार सनातकों को दो साल के लिए 3000 रुपे प्रतिमा और बेरोजगार डिपलोमा धारकों को 15 रुपे प्रतिमा दिये जाएंगे KSRTC BMTC बसों में सभी महिलाओं के लिए यात्रा मुफ्त की जाएगी आईए अब ये जान लेते हैं कि इस घूशना पत्र की बड़ी बाते क्या हैं अगले पांच सालों में किसान कल्यान के लिए 1.5 रुपे देगी सरकार दूद पर बढ़ीगी सबसीडी 5 रुपे से बढ़कर 7 रुपे किया जाएगा नारिल किसानों और अन्ये के लिए सुनिश्चित की जाएगी MSP ग्रह जोती योजना के जरिये दी जाएगी 200 यूनिट मुफ्त बिजले कॉंग्रेस अध्यक्ष मलीकारजुन खडगे ने घूशना पत्र जारी करते हुए मैं गारेंटी देता हूँ के सभी वादों को सरकार गठन के पहले दिन मंत्री मंडल की पहली बैठक में लागू किया जाएगा साथ ही भाजपा द्वारा पारित किये गए अन्याय पूर्ण सभी कानूनों तथा अन्य जन विरोधी कानूनों को सत्ता में आने के एक साल के भीतर ही रद कर दिया जाएगा बीजेपी ने सुमवार को करनाटक की जनता के लिए अपना घूशना पत्र जारी किया था जिसमें यूनिफॉर्म, सिविल कोड और नागरिको के राष्टिय रेजिस्टर यानि के एन आर्सी को लागू करने का वादा किया था फिलहाल इस खबर में सिर्फ इतना ही बाकि और खबरे देखने के लिए जुड़े रही है जनता के साथ